the rain मतलब बारिश के पानी को आप catch खीजे और उसको जमीन के अंदर percolate करने में help खीजे ये सबसे आसान और simple तरीका है rain water harvesting को support करने के लिए यही वो समय है बारिश के एक मेना पहले जब आप अपना catch the rain campaign जो government of India का initiative है अंडर जलशक्ति अभियान कि हमें हर इंसान को अपने पार्ट का पानी जरूर catch करना चाहिए यहां मैं एक society में आया हूँ और मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से एक initial inspection करना चाहिए कि आप catch the rain मतलब percolation pit कहां पे बनाएंगे अब मैं आप camera हाथ में लूँगा पर आपको मैं दिखाता हूँ आपने देखा यह building है इस building का पानी हमेशा जहां पर आप देखेंगे इस टाइप के points होते हैं जहां चछत का पानी नीचे आता है यह है point चछत का पानी नीचे आया flexible pipes के आपको सबसे पहले दो factor माइंड में रखना है कि जो जगह है वो main building का जो है उससे 20 feet दूर रहे और आसपास अगर बड़ा पेड़ हो जैसे कि आप यह देख रहे हैं बड़ा पेड़ है तो इससे भी कम से कम 10 या 15 feet दूर होना चाहिए तो यहां हमने देखा कि यह जगह यह मट्टी निकालने के बाद अंदर से जो बड़े पत्थर निकल दें उसको अलग से रखेंगे जुरुत पढ़ने पर बाहर से पत्थर लेकर आएंगे और इस पूरे पिट जो बन जाता है उसको हम पत्थरों से भर देंगे यह जगह है जहां आप सबसे ज़ाधा पानी स्टोर कर सकते हैं और इवापरेशन नहीं होगा और हमेशा की लिए रहेगा और मैं आपको अच्छी तरह बता दू कि यह बहुत ही कमाल आउजिंग सोसाइटी है अला कि नाम लेना सही नहीं रहेगा लेकिन यहाँ पे इनका बहुत अच्छा प्रैक्टिस यह है कि यह अपना जितना भी नॉन ड्रिंकिंग पर्पस का जो पानी है वो ग्राउंड वाटर यूज करते हैं ना कि मिन्सिपल्टी का जिसे इनका पैसा भी बसता है और परियावरन के तरफ बहुत बड़ा योगदान है यह आप सामने देख अगर आप पानी इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको अपनी हिस्से का पानी जरूर बचाना है थैंक यू सो मच